Hello everyone, welcome to the new video from LawBuzz। और आज की वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं यार आपको जो High Court के जजेस होते हैं उनको क्या फैसिलिटीज दी जाती है, क्या क्या पर्क्स उनको मिलती है, क्या क्या अलाउंसेज उनको मिलते हैं और क्या क्या उनको बेनिफिट्स होते हैं। आज की वीडियो के अंदर यार मैं सारी चीजें आपको बताने वाला हूँ। तो जो भी बच्चे जुडिशरी के एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए वीडियो बहुत अच्छे होने वाली है, because future में अगर आप High Court के कभी जज बनते हो तो ये सारी फैसिलिटीज आपको भी मिलेंगी। एंड High Court का जज एक बहुत ही बड़ा पर्सन माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें जुडिशरी के अंदर तो High Court को एक बहुत ही बड़ा कोर्ट माना जाता है। एंड जो High Court का चीफ जस्टिस होता है उसको हम स्टेट के सीएम लेवल का ऑफिसर तक मान सकते हैं। सो High Court के जो जजेस होते हैं इनकी इतनी बड़ी पोजीशन होती है तो इनको फैसिलिटीज भी इन्हीं के अकॉर्डिंग मिलती है। सो, आज की वीडियो के अंदर हम एक एक करके सब चीजें डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या मिलता है High Court के जजेस को। अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स High Court के बारे में तो High Court हाईएस्ट कोर्ट होता है किसी भी स्टेट के अंदर, उसके बाद सिर्फ नेक्स्ट सुप्रीम कोर्ट ही होता है। उसके बाद High Court के पास इतनी पावर्स होती है कि वो सबसे इंपॉर्टेंट जो फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में उसके ऊपर भी केसेस डिसाइड कर सकता है। High Court के पास इतनी पावर होती है कि जो स्टेट ने कानून बनाया है या पार्लियामेंट ने जो कानून बनाया है उसको भी वो इनवैलिडेट कर सकता है अगर वो वॉइड हो या वो किसी और रीजन की वजह से, फॉर एग्जांपल फंडामेंटल राइट्स को ब्रीच करते हो तो उनको इनवैलिडेट कर सकता है। वो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन सुन सकता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के केसेस डिसाइड कर सकता है और जितने भी डिस्ट्रिक्ट लेवल कोर्ट्स और ट्रिब्यूनल्स होते हैं उनके ऊपर एक नजर बना के रखता है। एंड जो भी डिस्ट्रिक्ट लेवल के कोर्ट्स और ट्रिब्यूनल्स होते हैं उनकी भी सबऑर्डिनेट कोर्ट्स की रिक्रूटमेंट High Court करता है। तो ये बात हमें समझ आ गई है कि यार High Court एक बहुत ही बड़ा कोर्ट माना जाता है। अगर फ्रेंड्स हम सबसे पहले बात माने या सबसे पहले हमें बात पता होनी चाहिए कि High Court के जजेस कैसे बनते हैं, तो आर्टिकल 217 ऑफ the constitution of India ये बताता है कि High Court के जजेस दो तरीके से बन सकते हैं। सबसे पहले या तो जो डिस्ट्रिक्ट जजेस होते हैं, यानी कि मिनिमम आप कोई judicial officer होने चाहिए हो with at least 10 years of experience, and generally district जजेस को ही बनाया जाता है। जब तक प्रमोशन होकर डिस्ट्रिक्ट जज के लेवल तक नहीं पहुंचा जाता तब तक उनको High Court नहीं लेके जाया जाता। और दूसरा वो होता है कि आप एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हो एंड मिनिमम 10 इयर्स की आपकी प्रैक्टिस हो गई है, लेकिन मिनिमम 10 इयर्स पे नहीं बनाते, इससे ज्यादा ही आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। एटलीस्ट 15-20 इयर्स की जब प्रैक्टिस होती है तभी ही High Court का जज बनाया जाता है, because High Court का जज बनना एक बहुत ही रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पोजीशन है। अगर फ्रेंड्स मैं सबसे पहले बात करूं सैलरी की, तो अभी रिसेंटली High Court के जजेस की सैलरी बढ़ गई है। तो जो पहले चीफ जस्टिस होते थे उनको सैलरी मिलती थी 90,000 रुपीज, जो कि अब बढ़ के 2,50,000 रुपीज हो गई है। और जो अदर जजेस होते थे उनकी 80,000 होती थी, जो कि अब बढ़ के 2,25,000 रुपीज हो गई है। तो यानी कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने सब्सटैंशियली जुडिशरी की और हायर जुडिशरी की सैलरीज बढ़ा दी है।
लेकिन फ्रेंड्स सिर्फ और सिर्फ सैलरी की बात नहीं है, और इंपॉर्टेंट नेक्स्ट चीज, एक ऑफिशियल कार मिलती है। और ऑफिशियल कार वो भी कोई छोटी मोटी नहीं मिलती। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं दिल्ली High Court के बारे में बात करूं तो दिल्ली High Court के अंदर स्कॉडा सुपर्ब मिलती है। और पहले तो इस स्कॉडा सुपर्ब के ऊपर एक लाल बत्ती भी होती थी, लेकिन अब वो लाल बत्ती गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सबकी हटा दी है। एंड अगर हम इस ऑफिशियल कार के बारे में बात करें तो सिर्फ ऑफिशियल कार नहीं, इसके अंदर 200 लीटर्स ऑफ पेट्रोल और फ्यूल भी हर महीने का फ्री मिलता है, जो कि वो कंज्यूम कर सकते हैं, जो उनको रीइंबर्स हो जाएगा। इसके अलावा एस्कॉर्ट व्हीकल भी मिलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर कुछ जजेस ऐसे होते हैं जिनके ऊपर बहुत परसेप्शन होता है थ्रेट का, तो उनको तो जेड प्लस सिक्योरिटी तक मिल सकती है। अदरवाइज एक पुलिस का एस्कॉर्ट व्हीकल भी चलता है। स्टेट टू स्टेट ये वेरी कर सकता है, कुछ स्टेट्स में चलता है, कुछ स्टेट्स में नहीं चलता। एंड जहां पे जजेस के ऊपर बहुत ही सेंसिटिव केसेस वो डिसाइड कर रहे होते हैं, वहां जेड प्लस सिक्योरिटी भी उनको दी जाती है। नेक्स्ट है बहुत इंपॉर्टेंट चीज और जिसको मॉनेटरी टर्म के अंदर कॉम्पनसेट नहीं करा जाता, करा जा सकता, वो है ऑफिशियल Bungalow. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं दिल्ली के बारे में बात करूं तो दिल्ली का जो सबसे प्राइम इलाका है that is Lutyens bungalow zone, जहां पे सारे वीआईपीज रहते हैं, जहां पे किसी भी बंगले की जो कॉस्ट है वो हंड्रेड्स ऑफ करोड़ के अंदर होती है, तो वो जो Bungalow है वो इनको फ्री में मिलता है, जिसको वो एज अ अपना ऑफिस एज वेल एज अपना एज अ रेजिडेंस यूज कर सकते हैं। एंड अगर उनको लगता है, High Court ke Judge को ये लगता है कि उनको ऑफिशियल Bungalow नहीं चाहिए, तो उनको इसके कॉम्पनसेशन के अंदर एक अलाउंस मिलता है जो कि 24 से 30% तक हो सकता है उनकी सैलरी का। अगर फ्रेंड्स हम इस Bungalow की सिर्फ और सिर्फ रेंट को ही अगर मेजर करने की कोशिश करें तो शायद 10 लाख से ज्यादा ही इसका मंथली रेंट होगा। अगर उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करें कि सर्वेंट्स के लिए भी इसके लिए अलाउंसेस मिलते हैं, तो इसके अंदर 27,000 रुपीज से लेके 34,000 रुपीज हर मंथ इन सब चीजों के लिए मिलते हैं। फॉर एग्जांपल आपके घर पे सर्वेंट्स है उनके लिए, या आप कोई पर्सनल स्टाफ रख रहे हो उनके लिए, या आपके घर पे कोई गेस्ट आ रहा है, तो उन सब पे जो भी खर्चा होता है तो अदर जजेस को 27,000 रुपीज मिलते हैं एंड चीफ जस्टिस को 34,000 रुपीज मिलते हैं। उसके अलावा फ्री ट्रैवल हर जगह माना जाता है, हर जगह दिया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर फ्लाइट से वो ट्रैवल कर रहे हैं तो बिजनेस क्लास की टिकट्स फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है, जो कि वो रीइंबर्स करवा सकते हैं। एंड इन केस अगर वो ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हैं तो फर्स्ट एसी की या फर्स्ट क्लास की जो टिकट होती है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती है।
नेक्स्ट है, अगर वो रोड से ट्रैवल कर रहे हैं तो किसी भी तरीके का कोई टोल टैक्स नहीं लगेगा। और ये सिर्फ High Court के जजेस के लिए नहीं, ये सारे ही जजेस के लिए होता है। ये इनफैक्ट डिफेंस पर्सनल के लिए भी होता है कि इनको कोई भी टोल टैक्स नहीं होता। तो चाहे वो फ्लाइट से जाएं, चाहे वो ट्रेन से जाएं, चाहे वो कार से जाए, किसी भी तरीके का कोई खर्चा उनका नहीं होने वाला। उसके बाद अगर मैं अदर फैसिलिटीज के बारे में बात करूं तो जो ल्यूटेंस Bungalow जोन में इतना बड़ा जो बंगला मिला है उसके अंदर जो भी इलेक्ट्रिसिटी बिल आता है वो भी कंप्लीटली रीइंबर्स होता है, कोई उसके पैसे नहीं भरने होते। वाटर बिल इंक्लूसिव होता है, इसके अंदर कोई पैसे इनको नहीं भरने होते। लॉन्ड्री की फैसिलिटीज होती है, फ्री हाई स्पीड ब्रॉडबैंड मिलता है जिसमें वो एज अ ऑफिस या अपना एज ए रेजिडेंशियल उसको यूज करते हैं जब। उसके बाद हाई टेक और हाई एंड लैपटॉप्स और सिस्टम्स मिलते हैं ताकि वो अच्छे से रिसर्च कर सके, जो उनको काम मिला है उसके ऊपर एटलीस्ट वो अच्छे से उसको परफॉर्म कर सके। उसके बाद अलाउंसेस इंटर्न्स के और क्लर्क्स के और पर्सनल स्टाफ के, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था। उसके बाद फ्री टेलीफोन भी मिलता है जो कंप्लीटली फ्री होता है, या तो वो फ्री होगा या अदरवाइज उसके इन ल्यू कोई एक सम मिलेगा एज एन अलाउंस। उसके बाद फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट होता है in top hospitals like AIIMS, तो जैसे कि बाकी गवर्नमेंट सर्वेंट्स को टॉप हॉस्पिटल्स के अंदर बिल्कुल फ्री एक्सेस होती है, ऐसे जजेस को भी कोई पैसा नहीं लगना। इनफैक्ट रिटायरमेंट के बाद भी कोई पैसा नहीं लगना और फ्री में उनका ट्रीटमेंट होता है। And in fact high court की जो कैंटीन होती है, जजेस की कैंटीन अलग होती है, जहां से उनको जो फूड भी होता है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। इसके बाद अगर फ्रेंड्स जब रिटायरमेंट हो जाती है, यानी कि 62 इयर्स की एज में जब High Court के जजेस रिटायर हो जाते हैं, तो उसके बाद लाइफ टाइम पेंशन भी दी जाती है, जो कि वो भी अब काफी सब्सटैंशियली बढ़ गई है। जो पहले चीफ जस्टिस की होती थी वो 43,890 रुपीज होती थी, जो कि अब बढ़ के 1,21,575 रुपीज हो गई है। एंड जो अदर जजेस की होती थी पहले वो सिर्फ 34,000 रुपीज होती थी, जो कि अब बढ़ के 96,524 रुपीज हो गई है। तो इस वीडियो को देख के फ्रेंड्स हमें ये समझ आया कि बहुत सारी फैसिलिटीज गवर्नमेंट High Court के जजेस को देता है, क्योंकि ये बहुत बड़ी पोजीशन इसकी मानी जाती है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो यार लाइक जरूर करना और आप अपने सजेशंस मुझे नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर भी बता सकते हो। ऐसी वीडियोस मैं फ्यूचर में भी बनाता रहूंगा। So thanks a lot, all the best, God bless you.